Hello divine souls, चलिए आज मैं यहाँ पर चेक करना चाहूँगी कि आपके DESTINY में कैसा कनेक्शन लिखा है, क्या है आपकी DESTINY में, आपकी लव लाइफ में जो, अम, आपकी डिस्टेंस फ्यूचर है उसमें क्या लिखा है, क्या है आपकी फाइनल जो लव स्टोरी होगी वो कैसी होगी, किसके साथ होगी। चलिए चेक करते हैं। The tower, the moon, eight of cups, four of cups and the world. Okay, तो आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स के बाद आपको कोई, अ, डिवाइन की तरफ से कोई ब्लेसिंग्स मिलेगी। ओके, यहाँ पर हो सकता है कि आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा लव लाइफ में स्ट्रगल आए, आप बार बार, अ, किसी पर ट्रस्ट करो या बार बार आप कनेक्शन में ट्रस्ट करो और फिर जाकर आपका हार्ट ब्रेक हो। ओके, आपको, अ, बिट्रल मिले, लेकिन हाँ आप लव करना कभी नहीं छोड़ने वाले हो। आप में, अ, इनर स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है और आप उसी के द्वारा आगे बढ़ते जाओगे और आप खुद ही मूव ऑन करोगे कुछ सिचुएशन से, और कुछ सिचुएशन हो सकता है आपको, अ, मूव ऑन करने में मजबूर कर देगी, लेकिन अल्टीमेटली आपके लिए डिवाइन द्वारा कुछ ब्लेसिंग सेंड किए जाएँगे। आपकी जो अल्टीमेट DESTINY है ये बहुत अच्छा है, आपको डिवाइन द्वारा ब्लेसिंग्स ब्लेसिंग्स मिलने वाली है और वो भी कुछ ऐसे टाइम पर मिलेगी जब आप खुद भी नहीं ध्यान देने वाले हो, आप बिल्कुल भी फोकस नहीं करने वाले हो आपकी लव लाइफ में, तब जाकर आपको वो मिलने वाले हैं। ओके, तो आपकी जो, अ, DESTINY में लिखे गए हैं ना, ये डिवाइन की तरफ से ब्लेसिंग्स के रूप में आएगी। इनकी साइन हो सकती है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस। और जब ये आएँगे आपकी लाइफ में, आपके जो डिवाइन लव होंगे, जब ये आपकी लाइफ में आएँगे ना, तब आप अपने ऊपर कम्प्लीटली फोकस डाइवर्ट करेंगे और आपका अपनी लव लाइफ में बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहने वाली है। ओके, और सामने से आपको ऑफर मिलने वाली है डिवाइन की मर्जी से, और ये पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा सिमिलर होने वाली है। आप दोनों की साइन सेम हो सकती है, आप दोनों सोलमेट हो सकते हो, आप दोनों की कुछ ना कुछ फिजिकल फीचर भी सेम हो सकती है, आप लोगों की स्किन टोन या फिर आप लोगों की स्ट्रक्चर, फेस, आप लोगों की आईज, कुछ ना कुछ आप दोनों में सिमिलर होने वाली है। ओके, और आपके जो फ्यूचर पार्टनर होंगे ना, ये आपको लेकर बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे। ओके, आप दोनों वर्क पर्पस में भी मिल सकते हो। ये पर्सन, अ, हो सकता है आपको लेकर बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हो, बहुत वैल्यू करते हो आपकी, और आप दोनों की एक हैप्पी फैमिली होगी। ओके, यही आपकी DESTINY में लिखे गए हैं। हो सकता है आपकी लाइफ में, लव लाइफ में इनिशियल स्टेट पर बहुत ज़्यादा स्ट्रगल हो, आपको बहुत बार तोड़ा जाए, आपको बहुत ज़्यादा हर्डल से गुजरनी पड़ी और एक टाइम के बाद आप होपलेस हो जाओ, आपका बिल्कुल भी ध्यान नहीं हो, और तब जाकर ये पर्सन आपके पास आएँगे और आपकी मैरिड लाइफ बहुत हैप्पी होगी, बहुत इमोशनल एक कनेक्शन आपकी होगी। और मैंने कहा ना, बहुत सिमिलर होंगे आप दोनों, और आप दोनों की ही लाइफ में बहुत पेन होगी, आप दोनों ही स्ट्रगल में से गुजर कर फिर एक दूसरे को गेट करने वाले हो। जब आप लोग खुद ग्रो करना स्टार्ट करोगे तब आप लोग मिलने वाले हो। ओके, और ये पर्सन आपकी अल्टीमेट विश फुलफिलमेंट होगी और आपकी हर एक हैप्पीनेस इनसे ही शुरू होगी। ओके।